नमस्कार सर, आज का टॉपिक है how to change D B T bank account. दोस्तों, बहुत सारे भाई लोग का कमेंट आ रहा था कि D B T के साथ लिंक बैंक अकाउंट को चेंज कैसे करें, यानी कि अभी जो प्रेजेंट अकाउंट लिंक है D B T के साथ वो है एयरटेल पेमेंट बैंक, और आप चाहते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना अकाउंट खुलवा करके D B T के साथ लिंक करें, या पहले से अकाउंट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो उसे D B T के साथ लिंक करें, तो कैसे करेंगे पूरा डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम लोग जानते हैं कि कैसे D B T के साथ जो लिंक बैंक अकाउंट है उसे चेंज करेंगे। यदि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को D B T के साथ लिंक करना चाहते हैं, पहले से अकाउंट खुला हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो आपको एक फॉर्म मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फॉर्म का लिंक दे दिया हूं, उसे डाउनलोड करके और फॉर्म फिलअप करके अपना होम ब्रांच में जाना है। वहां पर अपने बैंक पासबुक के छाया प्रति के साथ साथ अपना आधार और पैन कार्ड का छाया प्रति लगा करके और बैंक मैनेजर से आपको कांटेक्ट करना है और बताना है कि ये हमें जितना भी सरकारी स्कीम है, यानी इस अकाउंट को D B T के साथ लिंक करना चाहते हैं, तो वो वहां पे लिंक कर देंगे। और यदि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में या कोई और अकाउंट को D B T के साथ लिंक करना चाहते हैं तो सबसे पहले उसमें अकाउंट खुलवाइए। अकाउंट यदि नहीं है तो जैसे पंजाब नेशनल बैंक को लिंक करना चाहते हैं D B T के साथ तो जाएंगे पंजाब नेशनल बैंक अकाउंट में खाता खुलवाएंगे। खाता खुलवाते समय आपको वहां पे D B T का ऑप्शन आएगा। यदि ऑफलाइन खुलवा रहे हैं तो आपको फॉर्म मिलेगा, तो वहां पे D B T का ऑप्शन आएगा, वहां पे टिक मार्क कर देना है। यदि ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करवा रहे हैं खाता खुलवाने के लिए तो उस टाइम भी आपको ऑप्शन मिलेगा D B T का, उसमें टिक आउट कर देना है। तो जो भी अभी प्रेजेंट में बैंक अकाउंट लिंक है वो रिमूव हो जाएगा और जिस अकाउंट में खाता खोलवा रहे हैं वो अकाउंट आपका D B T के साथ लिंक हो जाएगा और जितना भी सरकारी फंड है, सरकारी स्कीम का जो पैसा है, छात्रवृत्ति है, वो उसी बैंक अकाउंट में आएगा। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.